हेलो नमस्कार साथियों, मैं हरबीर सिंह स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने स्टडी चैनल स्टडी 24 Official में। तो आपने अपने आसपास ज़रूर देखा होगा, सुना होगा कि एग्ज़ाम में Fail होने के कारण काफ़ी students suicide कर लेते हैं या अपने आप को नुकसान पहुंचाते हैं। तो सबसे पहले बताना चाहता हूं कि मैंने प्रियंका कालिया का एक कमेंट देखा और जिसने मुझे मजबूर किया कि मुझे इस टॉपिक पर वीडियो बनानी चाहिए। मुझे लगा कि इस टॉपिक पर वीडियो बनानी चाहिए। जैसा कि आप जानते हैं कि एग्ज़ाम चले हुए हैं, तो ऐसा क्या कारण होता है कि बच्चे Suicide कर लेते हैं या अपने आप को नुकसान पहुंचाते हैं। हाल ही में डीएसएसबी के भी काफ़ी रिजल्ट्स अनाउंस हुए थे और students काफ़ी डिप्रेशन में आ गए और उनसे जैसे बात हुई तो मैंने काफ़ी उनको समझाया। तो साथियों, ये क्या रीज़न होता है कि students इतने डिप्रेशन में आ जाते हैं और अपने आप को नुकसान पहुंचाने के लिए तैयार हो जाते हैं। इससे पहले आपको बताना चाहता हूं कि इंडिया के अंदर हर 55 मिनट में, एवरी 55 मिनट्स में एक स्टूडेंट अपनी जान दे देता है, मतलब Suicide करता है। क्यों? एग्जाम के कारण डिप्रेशन में, या उनके क्या रीज़न होते हैं उन पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले रीज़न क्या होता है? पेरेंट्स सपोर्ट नहीं मिलना, मतलब जो बच्चा Suicide करता है उसके जो रीज़न पाए गए हैं उन पर हम अभी, अभी हम बात करते हैं। पेरेंट्स सपोर्ट नहीं मिलना। सेकंड होता है टॉन्ट करना। जैसे कई बार होता है कि पेरेंट्स सपोर्ट अलग हो गई, टॉन्ट कर रहे हैं, मतलब उन बच्चों को टारगेट कर रहे हैं, उन्हें बहुत ज़्यादा डांट रहे हैं, तो ये भी एक रीज़न होता है। इसके बाद कुछ ऐसे रीज़न भी होते हैं कि बच्चे अपने आप की रिस्पेक्ट खो देने के उससे वो सोचते हैं कि हम Fail हो गए, हमारे मार्क्स इतने नहीं आए, तो वो अपनी सेल्फ रिस्पेक्ट समझ के वो Suicide कर लेते कि हमारी जो सेल्फ रिस्पेक्ट है वो खत्म हो गई। इसके बाद अनलिमिटेड एक्सपेक्टेशंस। काफ़ी बार क्या होता है कि पेरेंट्स बच्चों से काफ़ी ज़्यादा एक्सपेक्टेशन लगाते हैं, मतलब काफ़ी ज़्यादा उम्मीद करते हैं कि ये बच्चा ये कर लेगा। इसके बाद एक रीज़न ये भी होता है कि पेरेंट्स अपने बच्चों को दूसरे बच्चों से कंपेयर करते हैं। उनको लगता है कि इस बच्चे के इतने मार्क्स आ गए तो मेरे बच्चे के मार्क्स इतने क्यों नहीं आए। तो इसके बारे में मैं आपको बताता हूं। इवन जो साइकोलॉजिस्ट हैं, और अगर आपने साइकोलॉजी पढ़ी है तो आपको बिल्कुल पता होगा कि मनुष्य में हर किसी का माइंड अलग-अलग होता है, हर किसी का माइंड एक जैसा नहीं होता। तो इस हिसाब से हम बिल्कुल नहीं कह सकते कि हर कोई स्टूडेंट एक जैसे मार्क्स लेके आ सकता है।
तो ऐसा नहीं है कि हर स्टूडेंट एक जैसे मार्क्स लेके आए। तो इसके बाद बात करें हम जैसे जॉब एग्जाम होते हैं, आपको पता है एक जॉब के लिए हजारों लाखों कैंडिडेट्स होते हैं और वो भी उसी लेवल से मेहनत करते हैं। Fail होने पे पेरेंट्स को अपने बच्चों को समझना चाहिए, देखना चाहिए कि उस बच्चे की क्या कमी रही है और जो पास हुआ है उसने ऐसा क्या किया है कि वो पास हुआ है, और अपने बच्चों को चांस दें जिससे वो और आगे कुछ कर सकें। ये नहीं कि एक बार Fail होने पे उसे कोई चांस ना मिले। इसके बाद और भी बहुत सारी चीज़ें हैं यहाँ पर। इंडिया में 15 से 29 एज में सबसे ज़्यादा Suicide करते हैं। दुनिया के अंदर अगर देखा जाए तो इंडिया में 15 से 29 साल के लोग सबसे ज़्यादा Suicide करते हैं। तो ये बहुत चौंकाने वाली खबर है। और इसके बाद जो साइन होते हैं, मतलब ऐसे क्या संकेत हैं जिससे पेरेंट्स, पेरेंट्स को समझना चाहिए कि उनका बच्चा डिप्रेशन में है। सबसे पहले पुरानी एक्टिविटीज़ है उनमें कम इंटरेस्ट लेना, मतलब ऐसी कुछ एक्टिविटीज़ जिनमें वो इंटरेस्ट लेता है उन एक्टिविटीज़ में वो इंटरेस्ट ना ले। इसके बाद एग्रेसिव या अनएक्सपेक्टेड बिहेव करना, मतलब अगर बच्चा अनएक्सपेक्टेड बिहेवियर कर रहा है या एग्रेसिव बिहेवियर कर रहा है तो पेरेंट्स को समझना चाहिए कि बच्चा डिप्रेशन में है। या खाने और सोने की आदत में अगर बदलाव हो रहा है तो भी पेरेंट्स को समझना चाहिए कि बच्चा डिप्रेशन में है। और अगर पेरेंट्स डांट भी देते हैं बच्चों को तो उन्हें समझाएँ, क्योंकि होता क्या है कि मैं ये नहीं कह रहा कि पेरेंट्स ही गलत होते हैं, क्योंकि पेरेंट्स की भी एक एक्सपेक्टेशन होती है। काफ़ी पेरेंट्स अपने बच्चों को बहुत मेहनत से पढ़ाते हैं तो उनको एक दुख होता है कि यार मैंने मेहनत करी और मेहनत का रिजल्ट नहीं आया। तो ऐसी कंडीशन में अगर पेरेंट्स बच्चों को डांट देते हैं तो डांटने के बाद उन बच्चों को समझाएँ और आगे के लिए प्रेरित करें। और देखा क्या गया है कि गांव में या मतलब बहुत जगह मैंने ऐसा देखा है कि अगर बच्चा Fail हो गया तो उस पर जिम्मेदारी बांध देते हैं, मतलब उसकी लड़कियां हैं शादी कर दी, लड़के हैं उनको किसी काम के लिए भेज दिया, उनकी पढ़ाई बंद कर दी, तो ये सारी चीज़ें भी देखने को मिलती हैं। और इसके बाद बच्चे क्या करते हैं, सेल्फ हार्म कर लेते हैं, मतलब अपने आप को नुकसान पहुंचा देते हैं। और इसके बाद कुछ और चीज़ें भी देखी गई हैं। कई बार क्या होता है कि जिस चीज़ में बच्चों का इंटरेस्ट होता है और उस काम को वो करते हैं, जैसे मान के चलो बच्चे टीचिंग लाइन में इंटरेस्ट है या मतलब किसी अन्य लाइन में उनका इंटरेस्ट है, तो पेरेंट्स क्या करते हैं, बहुत बार उन बच्चों को सपोर्ट नहीं करते।
और उनको टॉन्ट करते हैं। तो ये भी बहुत सारी चीज़ें हैं जो गलत हैं। इवन हम बात करें छोटी सी चीज़, अनअकैडमी की ही बात करें तो कुछ बच्चे क्या करते हैं, अनअकैडमी में इंटरेस्ट है, दिल से काम कर रहे हैं, पेरेंट्स आके बोले कि आप क्या कर रहे हो या इसमें टाइम वेस्ट कर रहे हो, या मतलब बहुत सारी ऐसी चीज़ें होती हैं, तो ये भी गलत होती हैं। तो साथियों, पेरेंट्स को अपने बच्चों को ज़रूर समझना चाहिए, उनको सपोर्ट करना चाहिए जिससे वो बच्चे आगे जाएं, ना कि वो बच्चे Suicide करें और अपनी जान को जोखिम में डालें। तो उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो हर पेरेंट्स को पसंद आएगी और आप भी हर पेरेंट्स तक इस वीडियो को पहुंचाएंगे। तो साथियों, good bye, take care, thank you, जय हिंद, वंदे मातरम।